हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आज के बहतरीन वीडियो में जी हाँ जैसा कि देख सकते हो जापान से हम उठाके लाली है यह एलेक्ट्रिक पेंसिल बॉक्स बोल सकते हैं यह एलेक्ट्रिक स्टेशनरी सेट बोल सकते हैं और काफी दीखने में बहुत ही बढ़िया यार इसी बात पर लाइक हो जाना चाहिए आईक्यू फन रिव्यू में आपका स्वागत है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो पहले सब्सक्राइब करना उसके बाद बैल अकॉन को जरूर दाबना यार यह दीखिए यहाँ पर इंडियन प्राइज में यह 3,000 रुपीज का आता है यार यह जी हाँ चैना से आया है कंट्री और चैना है चैनीज लिखावा है और यह और भी अगर आप इस तरह के और चाहते हैं ना तो बस हमें बताना है कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और नीचे कमेंट करके बताना कि आपको और भी इस तरह से चाहिए तो वीडियो नीचे कमेंट करके बता देना है तो बेसिकल इसको क्या करना है इसको यहां से पहले डिटाच करना है यह रही यहां पर एक टेप है यह टेप को यहां से खुलना है जी यहां तुसके बाद इसको यहां से निकाल लेना है तो बस इतना ही करना है एलेक्ट्रिक स्टेशनेरी सेट फर्स टाइम ओ भाई साब ये तो हो गया साइड में लगाते हैं इसको कुछ दिखने में कुछ इस तरह से दिख रहा है और बहुत ही बढ़िया दिख रहा है यार ये तो हैना एकदम बढ़िया ये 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 स्टेशनेरी सेट था ये एलेक्ट्रिक वाला डबा पैकिंग काफी एच्छी है यार इसकी बॉक्स का क्वालिटी बहुत एच्छा है एक कॉर्टन का ये दिखे ये दो भी अगर मिल जाएंगे तो हो भाई साब क्या कहें बहुत ही बढ़ि वाले से पन इसकी कूट्ण मिले हैं हिए शापन उयुक्त रम से जाही होग्प नर बटाता हूं मैं कि उनलेक्ट्रिक वाले शापन आप सिननल हैं ब्राण न्यूआ के और यहां पर देखिए पैंसिल का पूर शेट दिया गया है और इस पेंसल दिए बड़ी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौब दस टूटल नाइन पैंसिल है 10 Pencils है यार 10 Pencils और इसके अंदर लगा के दिया है और यह इसका शॉपनट दिया है और इसको यहां से डाल लेना होगा तो यह छिल जाएगा और यह कहां पर लगाते हैं पता नहीं और यहां पर देखिए ओ भाइस साब यह एरैजर है बहुत ही क्यूट दिखने वाला दिखिए क्या करना है इसको पर्ली बाद तो ऐसा खुलना है और सहाब वेरी गुड एरेजर बहुत ही शांदार दिया है तो एरेजर इसके अंदर भी लगाना होगा शयाद और आप मैन्वेली भी इदर लगा सकते हैं है यहां कई यह देखिए एरेजर लग गया तो वैसा एरेज कर सकते हैं और यह तो पलिए निmit हैं हिरे इसके अंदर क्या था यह दो शॉपनर को भी इसमें डाल देते हैं यह हो गया पैक अभी यह दो बड़े बड़े का इटम हैं हमें भी पता नहीं है पर एक एक करके देखेंगे यहां पर देखिए कुछ दिया है यह तो कुछ दिया है देखते हैं क्या है यह आफर स्टील वाले है यार वेट है इस पर क्या है यह एक्ष़ली लॉक दिख रहे हैं है जी हाँ यह क्या सुना एक लॉक सिस्टब है जिसमें आपको दीए ये लॉक है ये जिससे देख सकरे हो ये लॉक है ये खुल जाता है और ये बंद भी होता है तो बिसिकली इसको खुलेंगे कैसा इसको आखिर ये देखे खुलता है यहां से ऐसा करें तो फिर बाद भी लॉक कर सकते हैं इस तरह के पांस दिया गया है इसका यूज हमें तो अभी पता नहीं लग रहा है पर देखेंगे मेवी आज इकीशन ये यूज कर सकते हैं एक यंदर एक के अंदर डाल के टोटल पांस दी है यार तो 3,000 रुपए में हमें देखें क्या क्या आ रहा है अब यह कि यह हो गया लग गया और यहां पर चैनीज में कुछ लिखावा है एरेजर कैसा यूज करना है दिया गया है तो इसको यहां पर लगाते हैं और यहां पर दीखिए कुछ स्टैपलर दिया है और छोटा स्टैपलर दिया है इसके निदर और दिया है कि नहीं दिया यह पिंस नहीं दिया बहुत ही इसी सिटम है यह तो यह बड़ा बाला पीन आएगा यह दर यह देए यह बहुत इक बढ़िया दिया है प्लास्टिक भी काफी अच्छा है इसका और यह वाला छोटा वाला स्टैप्लर दिया है इदर और इसमें तो दिए यह तो इसमें इसको लॉक करके दिया है इसको मैं निकालता हूं निकाल के बता देता हूं यह पंच है यार यह यह पंच मारते हैं यह होल पंच है इसके दर दालके यह पंच मानना पड़ेगा इसको लगा देना है तो यह ऐसा है यह पंच मारेगा पेपर और वह पेपर लग जाएगा चलिए देखते हैं इसके पर पंच मार क्या है क्या यह मार पाता है नहीं मार पाता है पंच मानने के लिए इसको इसा खुलना पड़ेगा तो यह खुल जाएगा तो इसके बाद यह करें वाओ पंच बिल्कुल आ रहा है यार और इसके बाद इसको यह कर देंगे और इसके अंदर ट्रे दिया है जो जाएक स्टॉर करेगा आपका पेपर दस्ट जो भी है तेंक्यू यार जिसने जिसने लाइक कर दिया तो चलिए यह वाला देखते हैं यह आखिर क्या है यह दिखिए स्पेस ड्रीम बोल रहा है स्पेस लवर्स इसमें स्टैपलर के पिंस दिया गया है पूरे बढ़े वाले पिंस है यह देखिए एकदम बढ़िया तो चलिए इसको तो लगा देते हैं स्टैपलर के पिंस है तो कोई बात नहीं अब यह हमारा एलेक्ट्रोनिक से ईलेक्ट्रोनिक बोलते हैं यह वाला एलेक्ट्रोनिक बोल रहा है यह यह देखिए यहां पर जो लगाइसर दालब पड़े हैं तो यह बैटरी Marriage में नहीं Сफ्टानीव्म होगया बैड़री होना पड़ेगा बैटरी में नहीं हमां बता देते हैं अब हैसाब ये देखिए क्या है आखिर ये क्या करता है ये स्पीकर है क्या है ये भी ऑन अप बटन है इसमें ये क्या करता है हमें पता नहीं पर यहां पर एक बीच में वो कि दिया गया है कि शॉपनर हम लगाएंगे इसमें चलिए शॉपनर लगा के देखते हैं क्यों मुलत उसको शॉपनर के पीछे जो दिया है न वो शायद इधर काम में आ जाए ये जो है इधर कि यह नहीं जाएगा यह नहीं जाएगा यह कुलता है कि में भी है यह वह साथ यहां पर दीखिये दु雅गते हैं 12 दुम्हाईटरी कि लगाना होका उसके बाद consult कि यह क्या करेगा ठीक है बैटरिस लगाना पड़ेगा उसके बाद ही मालम पड़ेगा यह क्या करता है तो इसका तो बहुत ही दबरदस दिया है अंदर से शेट अप यह देखें टाइट हो गया और यह स्पीकर दे रहा है शायद और यह ब्रेश है यहां पर नाइस यह तो बहुत ही बड़िया निकल गया इसको यहां पर लगाते हैं और यह वाला देखते हैं इलक्ट्रोनिक बोल रहा है बैटरिस चाहिए इसमें दो उसमें दो तो वैसा भी यह काफी बड़ा है और अंदर तक है और बहुत इसा वैसा नहीं है बहुत बड़ा है यह देखिए और इसमें भी बैटरिस बोल रहा है और यहां पर है जी हां शॉपनर लगाने का यह देखिए यह यहां पर फिटिंग हो रहा है शॉपनर यहां पर लगाने का तो टोटल तीन शॉपनर दिया है तो लग गया और इसको क्या करना पड़ेगा यह यहां पर बैटरिस बता रहा है देखते हैं बैटरिस है क्या है तो यहां पर आपके दो बैटरिस हैंगे टोटल हमें चाहिए फिलाल इसमें दो इसमें दो और इसमें दो इसमें छोटे वाले उसमें बड़े वाले पेंसिल से चलेंगे तो उसके बाद यह चलेगा एकदम बहुती बढ़िया बन गया यार चली इस वीडियो पे ज़्यादा लाइक कर देना अगर इस वीडियो पे 100 लाइक सा जाते हैं तो हम इसका पार्ट टू बनाएंगे जिसमें हम यह बैटरिस दालके बताएंगे आपको यह कैसा चलता है तो अमिद करता हूँ आपको यह वीडियो पसन आया है तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में लाइक करो सब्सक्राइब करो और भी इस तरह के वीडियो के लिए बाई बाई